मुझे आज भी याद है कि मैं और मेरे दोस्तों डैनियल और कैलेब ने स्कूल के बाद देर से घर लौटना बंद कर दिया था। पर एक दिन शाम को हम लेट हो ही गए क्योंकि हमारी परीक्षाएं बहुत निकट थी और हम शाम तक परीक्षा की तैयारी में जुटे हुए थे। अपना रास्ता तय करके हम अपने घर पहुंचने ही वाले थे। तभी मन में विचार आया, क्यों ना शॉर्टकट ट्राई किया जाए जो घने जंगल से होकर गुजरता था। हमने सोचा कि यह छोटा रास्ता होने के साथ साथ हमारे डर को भी समाप्त कर देगा। अभी हम आगे बढ़े ही थे कि हमने कुछ मशालों को अपनी ओर आते देखा। हमने उन पर ध्यान नहीं दिया। हम आगे बढ़ते गए और सोचने लगे, हो सकता है कि ये शराबी हैं जो रात में पीकर मशाल की रोशनी में घर लौट रहे हों। हम तेज तेज चलने लगे क्योंकि रात गहरी हो रही थी और हमें घर जल्दी पहुंचना था। तभी मशालों के साथ साथ अजीब अजीब आवाजें भी आने लगी जो इंसानों जैसी नहीं थी। मेरा दोस्त कैलेब बहुत डर गया क्योंकि उसके पिताजी ने उसे पहले ही उस जंगल से गुजरने को मना किया था। कैलेब की कहानी सुनकर हम सब डर गए और हमने भागना शुरू कर दिया। नदी के किनारे पहुंचकर जो कुछ भी मैंने देखा उसे देखकर मैं जोर से चीखने लगा, मदद करो हमारी, हमारी मदद करो। सामने जो मशाल लिए खड़े थे वो बहुत ही विशाल मानव थे। वे झंडे के खंभे के बराबर लंबे, उनकी आंखें मोटरसाइकिल की हेडलाइट के बराबर बड़ी बड़ी गोल थी। वे लाल आंखों से घूर रहे थे। हम बहुत बड़ी मुसीबत में फंस चुके थे। पल भर में जो पीछे वाले लोग थे वो भी आ गए। उनके चेहरे बहुत ही भयावह थे। समझ में नहीं आ रहा था कि ये जीव आए कहां से हैं। उनके तीन हाथ, तीन आंखें और सिर पर दो सींगें थीं। हम वहां खड़े जोर जोर से रोने लगे और हमें लगा कि धरती फट जाए और हम उसमें समा जाएं। उनमें से एक शैतान ने केवल अपनी दो उंगलियों पर डैनियल को उठा लिया, जैसे उसको साबूत ही निकल जाएगा, और अपनी भयानक आवाज में बोला, आज रात के लिए ये एक स्वादिष्ट भोजन हाथ लगा है। पर अचानक ही मेरे पिताजी के साथ साथ हथियारों से लैस भीड़ आ गई। उन्होंने हमारी चीख पुकार सुन ली थी और वे हमें बचाने आए थे। उन्होंने डैनियल को बचा लिया और उन शैतानों को धारदार हथियार से हमला करके मार डाला। हम उस दिन मौत से बाल बाल बचे। तब से आज तक हम सूरज ढलने से पहले ही घर वापस आ जाते हैं। शाम के करीब पांच बजे थे। हम शाम को अपनी ड्यूटी से फ्री होकर घर की ओर चल पड़े। मैं और मेरा दोस्त पीटर, हम दोनों कीनिया बिल्डर गेट से बस पकड़ते थे जो हमारे कार्यालय के बाहर ही था। रात के आठ बज चुके थे और बस का कहीं पता न था, पर कुछ ही मिनट में बस आ गई। पीटर बस में प्रवेश करने वाला पहला व्यक्ति था और उसने तुरंत ही सामने वाली खाली सीट ले ली। उसके बिल्कुल बराबर वाली सीट पर एक बहुत ही सुंदर युवती बैठी थी।
उसने चेहरे पर मुस्कान बिखेरते हुए पीटर का स्वागत किया। वो बहुत ही मिलनसार लग रही थी। मैं दूर बैठकर ये अच्छी तरह देख सकता था कि पीटर उस युवती से बात करते हुए कितना प्रसन्न लग रहा था। युवती ने छोटी सी मिनी स्कर्ट पहन रखी थी, जिससे झलकती हुई उसकी मादक जांघें बहुत आकर्षित कर रही थी। वो पारदर्शी कमीज पहने हुए थी, जिससे झलकता उसका यौवन साफ साफ देखा जा सकता था। ये सब देखकर मैं उस युवती के बराबर में ना बैठ पाने पर लगातार पछता रहा था, पर मुझे ये नहीं मालूम था कि ये युवती ही एक दिन पीटर के अंत का कारण बनेगी। उसका नाम मॉरिन था। बस की रफ्तार इतनी धीमी थी कि पीटर को अपने बारे में मॉरिन को सब कुछ बताने और विस्तार से बात करने का अच्छा अवसर मिल गया। यहां तक कि अपने स्टॉप पर पहुंचने से पूर्व मुझे पीटर को सचेत करना पड़ा। उसका एक हाथ पीटर के हाथ में था और दूसरे से वह उसकी दाढ़ी पर उंगलियां फेर रही थी। मैंने सोचा शायद उसकी बड़ी दाढ़ी के कारण ही ऐसा कर रही हो। तभी मुझे यह भी पता चला कि वह युवती उस रात पीटर के घर ही रुकने वाली थी, क्योंकि उसका मकान मालिक उसे घर में प्रवेश करने की अनुमति नहीं देगा, क्योंकि उसके ऊपर कुछ किराया बाकी था। बाद में मुझे पता चला कि यह सब पीटर को बेवकूफ बनाने की चाल थी। मैंने पीटर को अलविदा कहा, पर जैसे ही वो मोरिन के साथ अपने कमरे की ओर जा रहा था, एक चीज ने मुझे दहला कर रख दिया। ये मोरिन के पीछे मुड़े हुए उल्टे पैर थे और इन पैरों से वह बहुत ही आसानी से आगे की ओर चल रही थी। इस बात ने तो मुझे हैरान ही कर दिया था। चारों ओर अंधेरा भी था। मैं कुछ भी साफ साफ नहीं देख पा रहा था, क्योंकि भारी बारिश के कारण हमारी लाइट पूरे दो हफ्तों से कटी हुई थी। बस बासी खाना ही गर्म करके खाना था। मैंने चूल्हे पर खाना रख दिया और अंधेरे में माचिस ढूंढने लगा। माचिस ना मिलने पर मैं माचिस लेने पीटर के पास चला गया। उसके पास बैठी मोरिन की आंखें किसी दहकते अंगारे की तरह लाल लाल दिख रही थी, पर मैं नहीं जानता था कि पीटर की जिंदगी का यह अंतिम दिन था। फिर मैंने सोचा पीटर को भांग का नशा करने की आदत है, हो सकता है कुछ भांग उसने उस युवती को भी पिला दी हो, जिससे उसकी आंखें इतनी लाल हो गई हों। मैंने भोजन किया और मैं सोने के लिए लेटा ही था कि किसी डर ने मुझे उठा दिया। पीटर अपने घर पर बेहोशी में चिल्लाया जा रहा था। मैं उछलकर अपने बिस्तर से उठा और चीखता हुआ उसके घर की ओर भागा। मैंने उसका दरवाजा खटखटाया, पर कोई जवाब नहीं आया। मैं जोर जोर से चिल्लाने लगा। तभी कुछ पड़ोसी मेरी मदद करने आ गए। हमें दरवाजा तोड़ना ही पड़ा और अंदर जाकर जो कुछ भी मैंने देखा वह बहुत ही खौफनाक था। पीटर का गला किसी ने किसी बकरे की तरह काट कर धड़ से अलग कर दिया था। वहां पर खून के कोई निशान भी नहीं थे। उसका सिर भी गायब था। जिस चाकू से उसका गला काटा गया था उस पर खून के निशान थे। उसके शरीर से वस्त्र गायब थे और उसके गुप्तांग भी गायब थे। मॉरिन वास्तव में एक प्रेत आत्मा थी। वह पीटर का सिर कहां ले गई और घर से कैसे गायब हो गई, ये अब भी एक रहस्य है।
जब भी अपने मित्रों पर घटी ये दुख भरी कहानी मैं सुनाता हूँ तो हमेशा रो देता हूँ। जब हम हाई स्कूल में पढ़ते थे, अप्रैल की छुट्टियां शुरू हो गई थी और मैं और मेरे तीन मित्र एमोस, फ्रेड व लैन हम सभी स्कूल में रुके हुए थे। हम गणित विषय में बहुत अच्छे थे और अगले दिन हम चारों को एक गणित प्रतियोगिता में भाग लेना था। हम अपना फाइनल रिवीजन कर रहे थे, तभी ये घटना घटी। हमारा स्कूल एक सुनसान घने जंगल में था, जहां पास ही एक सरकारी कब्रिस्तान था। लोग कहते थे कि यहाँ प्रेत आत्माएं घुमा करती हैं, विशेषकर जब गर्मियों की छुट्टियां हो जाती और छात्र अपने अपने घर चले जाते। वहां कई चौकीदार आए और चले गए। जो रहते भी थे वो भी रात में अपने अपने आप को ताले में बंद करके घर के अंदर ही रहते, क्योंकि उन्हें डर रहता था कि कोई भी प्रेत उन पर हमला कर सकता है। कुछ ने तो इसलिए नौकरी भी छोड़ दी, क्योंकि उन्हें अपनी जान नौकरी से ज्यादा प्यारी थी। एक बजे थे, हम अभी रिवीजन कर रहे थे, जिससे हमारा स्कूल इस प्रतियोगिता में प्रथम आए। सभी पढ़ने में व्यस्त थे। तभी हमने सोचा कि खिड़की खोल दी जाए जिससे ताज़ी हवा आ सके, पर तभी हमने अपनी कक्षा के बाहर से आती अजीब अजीब आवाजें सुनी। आवाजें धीरे धीरे हमारे पास आती गई और अब बिल्कुल कक्षा के बाहर से आने लगी, जैसे कोई हम पर हमला बोलने वाला हो। हमने तुरंत अपनी किताबें बंद कर दी और जल्दी जल्दी वापस अपने छात्रावास जाने को तैयार हो गए। पर हम कक्षा से बाहर निकल ही रहे थे, तभी बहुत भयावह स्थिति आ गई। हुआ यह कि फ्रेड अपनी किताब बंद ही कर रहा था, तभी उसकी पीठ पर किसी ने तेज तलवार की नोक रख दी जो उसके पेट से बाहर निकल गई। वह जोर से चीखा और धड़ाम से जमीन पर गिर गया। जीवन में पहली बार अपनी आंखों के सामने किसी को इस तरह मरते देख रहा था। उसके पेट से खून का फव्वारा ऐसे फूटा जैसे कोई पानी का पाइप फट गया हो। आमोस दरवाजे की ओर भागा, पर वहां पर विशालकाय डरावना जीव खड़ा था। उसने एक धारदार तलवार से आमोस पर वार किया और उसके पेट में तलवार घुसा दी। फिर तेजी से तलवार बाहर निकालकर उसकी गर्दन उसके शरीर से अलग कर दी। आमोस के शरीर से खून के फव्वारे बह रहे थे। ये सब कुछ काफी भयावह था। सामने मौत हो और बचने का कोई रास्ता न हो तो क्या किया जाए। पर अचानक ही मेरे अंदर ना जाने कहां से साहस आ गया। वहां से कूदकर पूरा दम लगाकर विद्यालय की ओर भागने लगा। मैं बुरी तरह चीख रहा था। मुझे कुछ भी होश ना था। मुझे अपने मित्रों की भी चिंता ना थी।
भाग्य से वहां पर कुछ पुलिस के अधिकारी खड़े थे। वे कब्रिस्तान में किसी चोर को पकड़ने आए थे जो कब्रें खोदकर कफन चुराता था। मैं उनको घटनास्थल पर ले गया। वहां का भयावह दृश्य देखकर हम कांप गए। मेरे मित्रों के मृत शरीर गायब थे। जब हम खून की बूंदों के सहारे आगे पहुंचे तो हमने पाया कि उनके मांस के टुकड़े विद्यालय के जंगल वाले इलाके में बिखरे हुए थे और शरीर के बहुत सारे हिस्से गायब हो चुके थे। आज भी मेरी पत्नी जब भी बच्चों को छात्रावास वाले विद्यालय में पढ़ाने की बात करती है तो मैं उसे तुरंत मना कर देता हूँ, क्योंकि अनुभव ही सबसे बड़ा गुरु होता है। मेरे दोस्त एलेक्स के साथ घटित ये एक ऐसी कहानी है जिस पर आप विश्वास नहीं करेंगे। सबसे बड़ा था उसका भाई ब्रायन और उसकी बहन सबसे छोटी थी। एलेक्स एक ट्रक ड्राइवर था, वो विवाहित था। उसके साथ कोरोना महामारी में जो कुछ भी घटा उससे पूरा गांव स्तब्ध रह गया। कोरोना के कारण एलेक्स ने अपनी नौकरी गंवा दी। वो अपने परिवार के साथ ही समय बिता रहा था। ब्रायन की पत्नी बहुत घमंडी महिला थी। जब भी ब्रायन अपने काम पर जाता था तो उसे ही बच्चों की देखभाल करनी पड़ती थी। जब ब्रायन की नौकरी छूट गई तो वह और भी झगड़ालू व उग्र हो गई। वह उसे गालियां देने लगी, ताने मारने लगी, केवल इसलिए कि ब्रायन बेरोजगार हो चुका था। इन परिस्थितियों में वह शहर से गांव चले गए, जिससे कम पैसों में भी घर के खर्चे चल सके। पर ब्रायन के लिए ये सब सहन करना बहुत कठिन होता जा रहा था। जब भी हमारी मुलाकात होती वो बहुत तनावग्रस्त और निराश दिखता। ये बृहस्पतिवार शाम की बात है। मैं एलेक्स से मिलने उनके घर गया तो देखा ब्रायन की फैमिली के साथ कुछ बहुत भयानक घटना हो गई। मैंने देखा कि एलेक्स व अन्य लोग रो रहे थे। मैं स्तब्ध रह गया और मेरे दिमाग में उल्टे सीधे सवाल आने लगे। मैं करीब गया तो मैंने जो कुछ भी देखा उसे देखकर लगभग एक घंटे तक तो मुझे होश ही ना रहा। ब्रायन ने छत से लटक कर फांसी लगा ली थी। उसका शरीर हवा में झूल रहा था। एलेक्स व ब्रायन के पूरे परिवार जैसे आफत ही टूट पड़ी थी। हर कोई बहुत परेशान था और उसकी आत्महत्या का कारण उसकी पत्नी को ही बता रहा था। उस समय तो मैं वहां से चला गया ताकि वह खुलकर आपस में बातचीत कर सकें, पर रात को मैं फिर एलेक्स के पास पहुंचा।
जिससे मैं इस दुख से उभरने में उसकी मदद कर सकूं। उस रात सोते सोते अचानक किसी आहट ने मुझे जगा दिया। कोई मेरे नाम से मुझे पुकार रहा था और ये आवाज बिल्कुल ब्रायन की आवाज से मिलती जुलती थी। पहले तो इसे अपना सपना समझकर मैं सो गया, पर आवाज लगातार आ रही थी। अब मुझे उत्सुकता हुई और मैंने गर्दन उठाकर देखना चाहा और जो कुछ भी देखा वह बहुत भयानक था। कोई अजनबी सा आदमी दरवाजे पर खड़ा था और डरावनी आवाज में बोल रहा था, परिस्थितियां जो भी हो पर मैं अपनी पत्नी के लिए वापस आया हूं। मैं कुछ देर तक यूं ही खड़ा उसे देखता रहा और सोचने लगा, कौन हो सकता है? क्या ये ब्रायन है? पर मरा हुआ व्यक्ति वापस कैसे आ सकता है? अगली सुबह जब मैं उठा तो मैंने किसी से भी रात की घटना नहीं बताई। अगले दिन दफनाने की तैयारी की जा रही थी, क्योंकि ऐसा मानते हैं कि आत्महत्या करने वाले का शरीर तुरंत दफना देना चाहिए। मैं भी एलेक्स व अन्य लोगों के साथ कब्रिस्तान चला गया। हमने मुर्दा घर से ब्रायन का शरीर उठाया और कब्रिस्तान की ओर चल पड़े। तभी कुछ ऐसा हुआ जिससे ड्राइवर को इमरजेंसी ब्रेक्स लगानी पड़ी। हम सब चौंक पड़े। हमने ध्यान दिया तो देखा सड़क के बीचों बीच एक झुका हुआ साया खड़ा था जो ड्राइवर से गाड़ी रोकने की विनती कर रहा था। ये वही साया था जो मुझे पिछली रात दिखा था। वो कह रहा था, अगर आज तुम मुझे दफना भी दोगे तो भी मैं अपनी पत्नी के लिए वापस आऊंगा। ये वही आवाज थी जो मैंने पिछली रात सुनी थी। मैंने सबको पिछली रात वाली घटना बताने का सबसे उचित समय पाया। वह साया गायब हो गया और ड्राइवर ने पुनः गाड़ी स्टार्ट कर दी। जब हम कब्रिस्तान के गेट पर पहुंचे तो अचानक गाड़ी का इंजन बंद हो गया। ड्राइवर ने बहुत कोशिश की पर गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हुई, जबकि डीजल की टंकी फुल थी। मैं समझ गया था कि कुछ तो है जो पूरे परिवार को डरा रहा है। मैंने कॉफिन को ध्यान से देखा, वह हिल रहा था। उसमें से आवाज आ रही थी कि कृपया मुझे जिंदा मत दफनाओ। पर कुछ ही देर में लाश को दफना दिया गया। ब्रायन के घर में हर कोई रो रहा था, पर ब्रायन की पत्नी पर तो जैसे अपने पति की मौत का असर ही ना था। मैं उस रात भी एलेक्स को संभालने के लिए उसके पास ही रुक गया। रात होने पर फिर से एक भयावह घटना घटी। वह साया फिर से हमारे सामने आ गया और इस बार वह एलेक्स को निर्देश दे रहा था। वह कह रहा था कि ब्रायन की कब्र के पास जाएं और उसकी पत्नी को उसके बराबर में दफना दें।
फिर वो बोला कि मैंने अपने साथ अपनी प्रिय पत्नी को भी बुला लिया, जिसने मुझे आत्महत्या करने पर मजबूर किया था। रात के दो बजे थे। हम हिम्मत जुटाकर कब्रिस्तान पहुंच गए और वहां जो कुछ देखा उसे मैं कभी नहीं भूल सकता। ब्रायन की पत्नी उसकी कब्र के पास अचैत पड़ी थी। उसे देखकर लगा कि किसी ने उसे बहुत ही धारदार हथियार से मारा है। यह देखकर एलेक्स के मुंह से चीख निकल गई, जिससे उसके माता पिता भी जाग गए और तुरंत कब्रिस्तान में आ गए। ब्रायन की पत्नी को इस दशा में पड़ा देख उन्हें भी विश्वास नहीं हो रहा था। कब्र के चारों ओर राख और खून बिखरा हुआ था। तब से आज तक यह घटना मेरे दिमाग से नहीं उतर रही है। आज तक ये पता ही नहीं चला कि ब्रायन की पत्नी को किसने मारा। उस दिन के बाद से मुझे कोई साया भी नहीं दिखा। मैं एक ट्रैवल राइटर हूं। मेरा काम जगह जगह घूमना और उनके विषय में लेख लिखना है। जिस वेबसाइट के लिए मैं काम करता हूं वो अक्सर मेरे ठहरने का भी खर्च देती है। मेरा काम मुझे बहुत पसंद है। मैं तीस साल का कुंवारा हूं और मजेदार जिंदगी जी रहा हूं। पर एक दुर्घटना ने सब कुछ बदल दिया। कुछ वर्ष पहले मैं क्रोट काउंटी गया, जो एरिजोना का एक छोटा सा गांव था। सड़क की यात्रा हमेशा मेरे लिए रोचक रही है। मैं सामान बांधकर सड़क पर आ गया। साफ सुथरी हवा ने मेरा सारा तनाव दूर कर दिया था। वहां एक ही छोटा सा होटल था। पांच घंटे की थकान भरी यात्रा के बाद मैं उस होटल में पहुंचा, जहां पर एक चालीस वर्षीय महिला से एक लड़का काउंटर पर बात कर रहा था। मैं उसके पास पहुंचा और अपना परिचय दिया। उसने मुस्कुराते हुए कहा, श्रीमान आस्टर, आपका स्वागत है। मैं जेमी फ्राइट, इस होटल की मालकिन हूं। आपके ठहरने के लिए रूम नंबर 204 तैयार कर दिया है। मैं बोला, धन्यवाद, कृपया मुझे डेविड बुलाएं। वो मुस्कुराते हुए लड़के से बोली, टेड, डेविड को उनके कमरे तक ले जाओ। मैं समझ गया, टेड उनका सहायक है। ये होटल काफी पुराना था, पर सजावट से लगा कि हाल फिलहाल में इसकी मरम्मत की गई है। जब मैंने टेड से पूछा तो वो बोला, जी सर, मेरे पहले मालिक की मौत के बाद मिसेस फ्राइट ने ये जगह ऑक्शन में खरीदी थी। उन्होंने ही इसे डेकोरेट करवाया है। मैंने अपना सिर हिलाकर कहा, अच्छा, इस समय कितने मेहमान यहाँ रह रहे हैं? टेड ने जवाब दिया, आपको मिलाकर चार लोग, डॉक्टर जॉन वेन और अपने दस साल के बेटे के साथ मिसेस कूपर। टेड ने रूम नंबर 204 का दरवाजा खोल दिया। ये मध्यम आकार का एक आरामदेह कमरा था, जिसमें एक बड़ी खिड़की थी जिससे दूर तक फैले खेतों का नजारा देखा जा सकता था। मैंने अपना सामान खोला और नहाने चला गया। रात के खाने का समय हो रहा था। मुझे भूख भी लग चुकी थी, इसलिए मैं भोजन करने के लिए निकल गया।
मैं कमरे से बाहर निकलने ही वाला था कि मैंने सुना कि कुछ लोग आपस में बात कर रहे थे। मैंने तुरंत दरवाजा खोला और देखा कि एक व्यक्ति गले में आला लटकाए हॉल की ओर भाग रहा था। वो कमरे की तरफ से भागता हुआ गुजरा और बाईं ओर कॉरिडोर में चला गया। मैंने उसी दिशा से टेड को भी आते देखा। उसके चेहरे पर भय था। मैंने उसे रोका और पूछा, क्या हुआ टेड, ये हो क्या रहा है? टेड ने कांपती हुई आवाज में बताया, हमारा माली बोरिस अपने कमरे में मरा हुआ मिला। मैं स्तब्ध रह गया। अभी मुझे यहाँ आए कुछ घंटे ही गुजरे थे कि अचानक कोई मर गया। मैं भी टेड के पीछे पीछे बोरिस के कमरे में गया। मैंने देखा मिसेस फ्राइट कुर्सी पर बैठी हल्की आवाज में रो रही थी। आला लटकाए हुए व्यक्ति शायद डॉक्टर जॉन वेन थे। वो बिस्तर पर पड़े व्यक्ति की जांच कर रहे थे। मिसेस फ्राइट के बराबर में एक और महिला खड़ी थी जो उन्हें सांत्वना दे रही थी। मैंने अंदाजा लगाया वो मिसेस कूपर थी। बिस्तर पर पड़े व्यक्ति की जांच करने के बाद डॉक्टर वेन ने टेड की ओर देखा और बोले, मैं मृत्यु प्रमाण पत्र बना दूंगा, तुम बाकी क्रियाक्रम करो। अब मिसेस फ्राइट और भी जोर जोर से रोने लगी। सबसे अजीब चीज थी बोरिस का चेहरा। उसकी आंखें डर से फटी हुई थी। ऐसा लग रहा था मानो कि उसने मौत से पहले कुछ बहुत ही भयानक देखा हो। उसका चेहरा पीला था और सारे शरीर का खून सूख चुका था। तब से मेरे दिमाग में न जाने कितने सवाल कौंधने लगे। बोरिस के साथ क्या हुआ था? वो कैसे मरा? मैंने बोरिस को फिर देखा। वो सचमुच पीला व रक्तहीन पड़ चुका था। डॉक्टर वेन मेरे पास आए और बोले, जरूर आप ट्रैवल लेखक हैं। टेड ने मुझे आपके बारे में बताया था। मैं डॉक्टर वेन हूं। ये एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना है। मैंने उनसे हाथ मिलाते हुए कहा, जी, यदि आपको आपत्ति ना हो तो क्या मैं आपसे पूछ सकता हूं कि बोरिस कैसे मरा? डॉक्टर वेन बोले, इसकी मौत मेरे लिए भी एक रहस्य है। उसे खून की कमी थी। ये बात मुझे दो दिन पहले पता चली जब मैं यहां आया था। हर दिन वो पीला होता जा रहा था। वे अपनी याददाश्त भी खोता जा रहा था। मिसेस फ्राइट उठी और बोली, मैं पुलिस को बुलाने जा रही हूं। इस मामले में उनका हस्तक्षेप जरूरी है क्योंकि इसकी मौत मेरे होटल में हुई है। उसके बाद वह रोते हुए कमरे से बाहर निकल गई। मिसेस कूपर भी उनके साथ चली गईं। उस एरिया का पुलिसकर्मी आया और उसने जरूरी जांच पड़ताल की। डॉक्टर वेन से बोरिस की मौत और मौत के आदि विषय में जानकारी ली। मैं वहीं बैठा था। टेड मेरे लिए चाय ले आया।
वो बहुत डरा हुआ था। मैंने पूछा, टेड, क्या तुम ठीक हो? टेड ने उत्तर दिया, सर, मेरे तो दिमाग से बोरिस की शक्ल ही नहीं हट रही। रोज की तरह सुबह मैं उसको उठाने गया। वो पिछले हफ्तों से कुछ बीमार था, पर सोचा न था कि वो मर ही जाएगा। मिसेस कूपर हमारे पास आई। उन्होंने टेड को देखा और बोली, जो भी आज हुआ वो सब कुछ मेरे छोटे से बेटे को डराने के लिए काफी था। हमें अब बोरिस की मौत के विषय में जोर जोर से बात नहीं करनी चाहिए। अगर पीली ने सुन लिया तो वह मुझसे फिर से सवाल करना शुरू कर देगा। मिसेस कूपर की बात मुझे बहुत बुरी लगी, लेकिन उन पर ध्यान नहीं दिया क्योंकि उन्हें अपने बेटे की चिंता भी थी। टेड अपने काम पर वापस चला गया। मिसेस कूपर ने मुझे झुंझला कर देखा और वो भी चली गई। चाय खत्म करने के बाद मैंने सोचा, चलो टहल कर आता हूँ। मैंने देखा कि डॉक्टर वेन पोर्च में खड़े होकर पाई पी रहे थे। मैंने उनसे पूछा, क्या वो भी मेरे साथ चलेंगे? वो तुरंत तैयार हो गए। हम धूल भरी सड़कों से गुजरकर टहलते हुए होटल के काफी आगे निकल गए। अचानक मैंने डॉक्टर वेन का चेहरा देखा। मैंने हिचकिचाते हुए पूछा, डॉक्टर साहब, क्या आपको कुछ परेशान कर रहा है? वो बोले, डेविड, मैं एक डॉक्टर हूं और मैं प्राकृतिक व अप्राकृतिक मौत के बीच का अंतर जानता हूं। बोरिस की मौत मेरी समझ से बाहर है। मैं घबराकर बोला, पर हर कोई तो यही कह रहा है कि उसे खून की कमी थी, तब अप्राकृतिक कैसे है? डॉक्टर वेन बोले, कितनी भी खून की कमी हो, पर दो दिन के अंदर मौत हो जाना ही पूरी तरह से अप्राकृतिक है। जब मैं यहाँ आया था तब बोरिस काफी कमजोर था, पर देखकर लगता था कि एक साल से भी ज्यादा जी सकता है। पर अब दो दिनों के अंदर उसका सारा खून खत्म हो गया। मैंने परेशान होते हुए पूछा, तब आपके हिसाब से उसके साथ क्या हुआ होगा? डॉक्टर वेन धीमी आवाज में बोले, मुझे लगता है उसे मारा गया है, शायद किसी जानवर के द्वारा या कुछ भी, पर मुझे नहीं मालूम। ये सुनकर अचानक ही मेरे मुंह से निकला, क्या? डॉक्टर वेन, आप क्या कह रहे हैं? मैंने चौंक कर पूछा। देखो, कुछ ऐसी बात भी थी जो मैंने पुलिस को नहीं बताया। आज जब मैं बोरिस की घड़ी चेक कर रहा था तो मुझे उसके गले पर एक घाव दिखा। घाव? कैसा घाव? उसके गले पर दो छोटे छेद बने थे, जैसे सांप ने काटा हो, डॉक्टर वेन ने जवाब दिया। मैंने अचंभित होते हुए कहा, तो इसमें क्या? इसका मतलब वो सांप काटने से ही मरा? डॉक्टर वेन मेरे पास आकर बोले, ओ डेविड, तुम्हें नहीं पता, वो सांप काटने के निशान से बड़े निशान हैं। उसके खून से कोई जहर नहीं मिला क्योंकि उसमें खून बचा ही नहीं था। वास्तव में वेन ने जो भी कहा मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा था।
डॉक्टर वेन कुछ समय के लिए रुके और बोले, डेविड, मैं वही समझता कि बोरिस की मौत सिर्फ एक दुर्घटना थी। आखिर उसके शरीर का सारा खून कहाँ चला गया? मुझे लगा कि डॉक्टर वेन की बात में सच्चाई थी। एनीमिया एक ऐसी अवस्था है जब शरीर की लाल रक्त कणिकाएं कम हो जाती हैं, जिससे शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। ऐसा होने पर भी शरीर में खून तो होता ही है, पर बोरिस के शरीर का तो सारा खून ही सूख गया था। डॉक्टर वेन बोले, ऐसा लगता है कि कोई उसका खून धीरे धीरे चूस रहा था, पर ऐसे कि उसे एनीमिया ही हो गया। मैंने हंसकर कहा, ऐसा मच्छर भी तो कर सकता है। डॉक्टर वेन हंसने लगे और बोले, पर हमें मच्छर से कहीं बड़े जीव का पता लगाना है। हमने घड़ी देखी, दोपहर के खाने का समय हो गया था। हमने होटल वापस जाने को सोचा। गेट के पास पहुंचते ही डॉक्टर वेन ने मेरा हाथ पकड़ लिया और बोले, किसी से इन बातों का जिक्र मत करना, मैं बहुत जल्दी ही बोरिस की मौत का सच सामने लाऊंगा। मैं किसी से कुछ बताने वाला भी नहीं था, क्योंकि कोई विश्वास भी नहीं करता। जब मैं गलियारे में गया तो देखा कि मिसेस फ्राइट बोरिस का कमरा लॉक कर रही थी। उन्होंने मेरी ओर देखा और मुझसे बात करने आ गईं। मैंने मुस्कुराकर पूछा, मिसेस फ्राइट आप कैसी हैं? वो परेशान चेहरे से बोली, मैं ठीक हूं, उम्मीद है बोरिस की आत्मा को शांति मिले। उसका हमारे सिवा इस दुनिया में कोई भी नहीं था। वो इस घटना के विषय में कुछ और भी बातें करने लगी, पर मेरी नजर उनके हाथों पर गई। चालीस की उम्र में भी उनके हाथ बिल्कुल जवानों जैसे सुंदर थे। जब हम बात कर रहे थे तभी मिसेस कूपर अपने बेटे को डांटने लगी कि दस बारह साल का बच्चा रोता हुआ कमरे से बाहर निकला और मिसेस फ्राइट के पास आकर बोला, कृपया मां को बताइए, जो भी मैंने देखा वह सपना नहीं, सच था। बोगीमैन सचमुच था। तभी डॉक्टर वेन आ गए और बच्चे से पूछने लगे, बोगीमैन, बोगीमैन, क्या रॉबिन? बच्चा रोते हुए बोला, पिछली रात वो मेरी खिड़की के पास खड़ा था, उसकी आंखें लाल थी और उसका चेहरा लंबे बालों से ढका था। मैंने और डॉक्टर ने एक दूसरे की ओर देखा। तभी मिसेस कूपर भागती हुई आई और बोली, उफ रॉबिन, ये केवल एक सपना था, चलो अब चलते हैं। मिसेस फ्राइट बोली, इसको सुलाओ मिसेस कूपर, ये बहुत डरा हुआ है, ईश्वर जाने हमारे होटल का क्या होगा। यह कहकर उन्होंने हम सबको दोपहर के खाने के लिए बुलाया और आगे बढ़ गईं। मिसेस कूपर भी रॉबिन के साथ चली गईं। डॉक्टर वेन मुझसे बोले, मेरे पास एक योजना है, मैं लंच के बाद तुम्हें बुलाऊंगा। मैं अपने कमरे में चला गया। सोचने लगा, बोगीमैन क्या है? क्या वास्तव में उस बच्चे ने बोगीमैन को देखा? आखिर बोरिस की मौत का उससे क्या कनेक्शन है?
दोपहर के खाने के बाद डॉक्टर वेन और मैं बगीचे में गए। आसमान में काले बादल छाए हुए थे। अचानक मौसम बदल गया था। डॉक्टर वेन आसमान देखते हुए बोले, बहुत जल्दी ही तेज बारिश होने वाली है। हम गार्डन टेबल के पास बैठ गए। कुछ दूरी पर रॉबिन झूला झूल रहा था। मिसेस कूपर अपने बेटे के पास खड़ी थी। सिगरेट जलाते हुए मैंने डॉक्टर वेन से पूछा, आप किस योजना के बारे में बात कर रहे थे? डॉक्टर वेन ने गंभीर आवाज में जवाब दिया, मेरे अनुसार क्रूक्ड काउंटी में वैम्पायर रह रहा है। उनकी बात सुनकर मैं जोर से हंसा और बोला, डॉक्टर वेन, हद होती है, आप दोपहर से किस तरह की बातें कर रहे हैं? वैम्पायर जैसी कोई चीज नहीं होती। डॉक्टर वेन मेरी ओर देखते हुए बोले, मैं शर्त लगा सकता हूं कि बोरिस का खून उस रात किसी ने चूसकर उसे मौत तक पहुंचा दिया। केवल वैम्पायर ही ऐसा कर सकता है। मुझे लगता है कि इस शहर में कोई शैतान है। हमारी बातचीत अभी चल ही रही थी कि तभी पास से आवाज आई, क्या तुम मानते हो कि वैम्पायर वास्तव में होते हैं? ये मिसेस कूपर थी जो हमारे सामने खड़ी थी। डॉक्टर वेन बोले, बोरिस की मौत के पीछे जरूर कोई शैतानी या मनहूस शक्ति है। कोई भी एनीमिया का मरीज इस तरह से नहीं मर सकता। वो हमारे पास ही बैठ गई। तभी मिसेस फ्राइट आ गई और बोली, तुम लोग क्या बातें कर रहे हो? मिसेस कूपर ने जवाब दिया, डॉक्टर वेन सोचते हैं कि बोरिस की मौत के पीछे किसी अदृश्य शक्ति का हाथ है। मिसेस फ्राइट ने हैरान होकर उनकी ओर फटी आंखों से देखा और बोली, क्या वास्तव में? कृपया बताइए, आप ये कैसे कह सकते हैं? डॉक्टर वेन ने सब कुछ विस्तार से बताया। मौसम भी कुछ डरावना था, इसलिए मिसेस फ्राइट का चेहरा डर से पीला पड़ गया। तभी एक जोर की बिजली चमकी और तेज बारिश शुरू हो गई। हम सब उठे और अपने कमरे में चले गए। मिसेस कूपर भी रॉबिन के साथ चली गई। डॉक्टर वेन, मिसेस फ्राइट और मैं डाइनिंग हॉल में आ गए। हम सब डाइनिंग टेबल के चारों ओर बैठ गए। टेड आया और हमारे गिलास में शराब डाल दी। डॉक्टर वेन ने टेड से पूछा, टेड, पिछली रात कितने बजे सोए थे? इस सवाल के लिए वह तैयार नहीं था, इसलिए वो लड़खड़ा कर बोला, हाँ, मैं बारह बजे के लगभग सोने गया था। क्यों सर, क्या हुआ? डॉक्टर वेन बोले, क्या तुमने पिछली रात कुछ अजीब सा देखा था या सुना था? टेड बोला, नहीं सर, ऐसा कुछ भी नहीं। मिसेस फ्राइट पूरे समय शांत थी। वो अचानक बोली, टेड, अब जाओ और रात का खाना तैयार करो। आज रात भयानक तूफान आने वाला है।
पूरी शाम हमने बातचीत और आराम करते हुए डाइनिंग हॉल में ही गुजार दी। मैं बोरिस की मौत का विषय बदलकर और भी अलग अलग विषयों पर बात करने लगा, जिससे वातावरण सहज हो जाए। मिसेस कूपर भी हमारे साथ ही बैठी थी। रात के खाने के बाद मैंने सबको अलविदा कहा और अपने कमरे में आ गया। मैं लेट गया, पता नहीं मुझे नींद आ गई। अचानक मेरी आंखें किसी के रोने की आवाज से खुल गईं। रात के तीन बजे थे। रोने की आवाज रुकी, तभी बाहर से किसी बच्चे की चीखों की आवाज आई। मैं भागता हुआ गलियारे की ओर गया। वहां जाकर देखा कि रॉबिन फर्श पर बेहोश पड़ा था। मैं उसके पास गया और उसे अपनी बाहों में उठा लिया। अचानक मेरी नजर उसकी गर्दन पर गई। उस पर दो छेद बने थे जिनसे अभी भी खून रिस रहा था। मिसेस कूपर अपने कमरे से भागती हुई आई। वो चिल्ला रही थी, हे ईश्वर, मेरे बेटे को क्या हो गया? डॉक्टर वेन भी भागते हुए आए। हमने रॉबिन को बेड पर लेटा दिया। वो सारी रात सोता रहा। अगली सुबह हम सब होटल की लॉबी में इकट्ठा हुए। मिसेस कूपर ने डॉक्टर वेन से पूछा, मेरे बेटे को क्या हो रहा है डॉक्टर? रॉबिन तो मुझसे पूछे बिना कमरे से बाहर भी नहीं जाता, फिर वो आधी रात में बाहर क्यों निकल आया और उसकी गर्दन पर यह कटे का निशान क्या है? मिसेस फ्राइट बोली, डॉक्टर वेन, कृपया मेरी मदद कीजिए, हमारे होटल में ये सब क्या हो रहा है? मैं चुपचाप खड़ा रहा, सबको घूरे जा रहा था। इस समय मैं भी डरा हुआ था। डॉक्टर वेन ने मेरी ओर देखते हुए कहा, पिछली रात रॉबिन के शरीर का थोड़ा खून कम हो गया है। मुझे नहीं मालूम कि उसे किसने काटा, पर खून तो निकला है। मैं अपने एक मित्र को बुलाने जा रहा हूं जिससे हम इसे इलाज के लिए शहर ले जा सके। आज रात हमें यहीं रहना होगा, कल हम यहां से चले जाएंगे। फिर वह मिसेस फ्राइट की ओर देखते हुए बोले, मिसेस फ्राइट, क्षमा चाहूंगा, मैं केवल चिकित्सा संबंधी सहायता के अलावा आपकी कोई अन्य सहायता नहीं कर सकता। डॉक्टर वेन का व्यवहार हमें काफी विचित्र लगा। ये वही थे जो बोरिस की मौत के पीछे किसी जानवर, किसी शक्ति और वैम्पायर को कारण मान रहे थे और अचानक ये यहां से भागने का मन बनाने लगे। हर कोई अपने कमरे में चला गया। मैं भी बगीचे में जाकर सिगरेट पीने लगा। जब से मैं इस काउंटी में आया हूं कुछ भी ठीक नहीं हो रहा था। मैं काफी परेशान था। तभी किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रखा और मैं चौंक कर पीछे मुड़ा। वहां डॉक्टर वेन खड़े थे। उन्होंने अपने होठ पर उंगली रखते हुए मुझसे खामोश खड़े रहने का इशारा किया।
और कहा कि मैं उनके साथ बिना सवाल पूछे चलता रहूं। मैं दूर तक फैले खेतों में उनके साथ चलता गया। आगे जाकर वो रुके और बोले, डेविड, मुझे इस शैतानी शक्ति को वश में करने के लिए तुम्हारी सहायता चाहिए। मैंने कहा, लेकिन थोड़ी देर पहले तो आप कह रहे थे कि आप जा रहे हैं। वे मेरी बात पूरी होने से पहले ही बोले, मैंने इस शैतान के लिए एक जाल बिछा दिया है। मुझे विश्वास है कि ये हमारे बीच ही कहीं छिपा है। मेरी आंखें आश्चर्य से फैल गईं। मैंने पूछा, क्या आपका मतलब है कि वैम्पायर हमारे बीच ही रह रहा है और इसी होटल में? डॉक्टर वेन बोले, पिछली रात मैंने रॉबिन के बताए बुगी मैन के बारे में बहुत सोचा। आधी रात को मैंने अपनी खिड़की के बाहर किसी के कदमों की आवाज सुनी। जब मैंने देखा तो होटल के पीछे एक औरत जा रही थी। उसके बाल हवा में लहरा रहे थे। रॉबिन का बुगीमैन कोई मर्द नहीं बल्कि एक औरत है। मैंने पूछा, फिर आपने ये सब थोड़ी देर पहले क्यों नहीं बताया? डूबते सूरज को देखते हुए डॉक्टर वेन बोले, क्योंकि वह शैतान हमारे बीच ही खड़ा था। मिसेस कूपर ने कमरे से बाहर निकलने में समय लिया था। मुझे विश्वास है कि वो अपने मुंह का खून साफ कर रही होंगी। मैंने हैरानी से पूछा, क्या आपका मतलब है कि एक माँ अपने बच्चे का खून पिएगी? डॉक्टर वेन फिर बोलने लगे, बोरिस की मौत वाले दिन केवल वो ही थी जो बोरिस की मौत से जुड़ी बातें करने में कतरा रही थी। तुम्हें याद है उसने कैसे हम लोगों से इस मामले को खत्म करने की बात कही थी? पता नहीं क्यों, पर कुछ क्षण के लिए मैं डॉक्टर वेन से तर्क वितर्क नहीं कर सका। कुछ दूरी पर खड़े होकर डॉक्टर वेन होटल देखते हुए बोले, आज रात हम रॉबिन के कमरे में छिपेंगे और हम शैतान को हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर देंगे। रात के भोजन के बाद तैयार रहना। फिर वो चले गए। मैं खाली खेतों में अकेला खड़ा रहा। सोचने लगा, मिसेस कूपर क्या वो वास्तव में प्रेत आत्मा है? क्या वह वास्तव में निर्दोष लोगों का खून चूसती हैं और अब वो अपने ही बेटे की जान लेना चाहती हैं? जो भी हो, आज रात सच्चाई सामने आ ही जाएगी। आज का दिन बहुत खास था। कल मैंने और डॉक्टर वेन ने उस शैतान आत्मा को पकड़ने के लिए प्लान बनाया था जो इस क्रूड काउंटी की हत्याओं की जिम्मेदार है। दोपहर के भोजन के बाद मैंने देखा डॉक्टर वेन मिसेस कूपर से बातें कर रहे थे। मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा था कि वो ये सब कुछ भी कर सकते हैं। अचानक मिसेस फ्राइड की आवाज आई, डेविड, तुम काफी चिंतित लग रहे हो, सब ठीक तो है ना? मैंने हिचकिचाते हुए कहा, जी हाँ, सब ठीक है। वो गहरी सांस छोड़ते हुए बोली, कल सब जाने वाले हैं। मैं भी सोच रही हूं कि ये जगह बेचकर कहीं आसपास जाकर बस जाऊं। मेरा रिटायरमेंट का समय भी आ ही गया है।
मैंने पूछा, आप इस होटल को कितने सालों से चला रही हैं? मिसेस फ्राइट ने उत्तर दिया, इस होटल के मालिक मेरे पुराने मित्र थे। उनकी मौत के बाद ये बिजनेस मैंने संभाला, लेकिन अब मुझे नहीं लगता कि मैं इसे बचा पाऊंगी। फिर वो उठी और दुखी मन से चली गई। सूरज के डूबने और अंधेरा फैलने के साथ ही मेरी उत्सुकता भी बढ़ गई। मैं और डॉक्टर वेन पूरी शाम डाइनिंग हॉल में शतरंज खेलते रहे। रात के खाने के बाद हर कोई अपने अपने कमरे में चला गया। मैंने देखा कि मिसेस फ्राइट मिसेस कूपर को शराब का ग्लास दे रही थी। मैंने मन ही मन में कहा, मिसेस कूपर, आज रात आपका असली चेहरा सामने आ जाएगा। रात को लगभग दो बजे मुझे अपने कमरे के बाहर एक हल्की आवाज सुनाई दी। मैं जाग रहा था और डॉक्टर वेन के इशारे की प्रतीक्षा कर रहा था। मैं कमरे के बाहर आ गया। डॉक्टर वेन मेरे कमरे के बाहर ही खड़े थे। उनके हाथ में एक धारदार लकड़ी का खूंटा था। मैंने कुछ भी नहीं कहा। हम मिसेस कूपर के कमरे की ओर चल पड़े। डॉक्टर वेन ने धीरे से चाबी घुमाई। मैं जानता था कि काउंटर से उन्होंने अतिरिक्त चाबी ले ली थी। मिसेस कूपर के पूरे कमरे में गहरा अंधेरा था। खिड़की से आती चांद की रोशनी में हमें अपना रास्ता दिख रहा था। रॉबिन खिड़की के पास लेटा था। मिसेस कूपर उसके बिस्तर पर नहीं थी। मैं और डॉक्टर वेन दरवाजे के पीछे छुप गए और अगले क्षण की प्रतीक्षा करने लगी। अचानक होटल की घड़ी में तीन बजने की ध्वनि आई। हम समझ गए कि अब समय आ गया है। अचानक एक आहट सुनाई दी तो हमने खिड़की के बाहर देखा। अंधेरे में एक औरत जिसके लंबे लंबे बाल थे कमरे में दाखिल हुई। मेरा दिल किसी भागते घोड़े की तरह धड़क रहा था। डॉक्टर वेन ने लकड़ी का खूंटा जोर से पकड़ लिया। वो औरत रॉबिन के चेहरे पर झुकी, पर अचानक बाथरूम खुला और मिसेस कूपर बाहर निकली। उस विचित्र आकृति को अपने बेटे के पास बैठा देख वो चीख पड़ी। मैं बिना समय गंवाए खिड़की की ओर भागा और इसे अंदर बंद कर लिया। डॉक्टर वेन ने उछलकर लाइट्स ऑन कर दी, पर यह क्या, हम सब कांप रहे थे। ये तो मिसेस फ्राइट थी जो अपने शैतानी चेहरे के साथ खड़ी थी। उनकी आंखें लाल लाल थी और मुंह से गाढ़ा गाढ़ा खून टपक रहा था। उन्होंने मिसेस कूपर पर हमला करना चाहा, पर डॉक्टर वेन ने फुर्ती के साथ वो खूंटा उनके सीने में भोंक दिया। एक खतरनाक चीख ने पूरे होटल को जगा दिया। रॉबिन जोर जोर से रोने लगा। टेड भी आ गया और हम सबकी आंखों के सामने मिसेस फ्राइट के पूरे शरीर में आग लग गई और वो जलकर राख बन गई। मुझे विश्वास ही नहीं हुआ कि ये मिसेस फ्राइट थी। अगले दिन मैं वापस आ गया। बाद में डॉक्टर वेन ने मुझे एक पत्र लिखा जिसमें उन्होंने बताया कि मिसेस फ्राइट ने उस रात मिसेस कूपर की शराब में नींद की गोलियां मिला दी थीं, क्योंकि वह एक ही रात में माँ बेटे दोनों को मारना चाहती थी। उनको लगा कि अब खून पीना मुश्किल होगा, इसलिए मुझे बताया कि वो अब होटल बेचकर शिफ्ट होने वाली हैं। डॉक्टर वेन ने यह भी बताया कि इस होटल का पहला मालिक भी एनीमिया से ही मरा था। कोई नहीं जानता कि मिसेस फ्राइट कौन थी, कहाँ से आई थी, पर मुझे अभी भी डरावने सपने आते हैं, जैसे वो मेरी खिड़की के पास अपनी लाल शैतानी आंखों से मुझे घूर रही हैं और उनके मुंह से खून टपक रहा है।